और अगली बड़ी कबर मुंबई से मुंबई हिट एंड डुन का आरूपी अभी फरार है मिहर के तलाश में पोलस की चार टीमें लगी हुई है आरूपी के पिता समेथ दो लोगों को गिरफतार किया है पोलस आज दोनों को कोट में पेश करीगी हिट एंड डुन में एक महिला की मौत हुई है लेकिन जो मुख्य आरूपी है मिहर शा वो अभी भी फरार बताया जा रहा है पोलस की चार टीमें उसके पीछे लगाई गई है लेकिन अब तक महिला की मौत हो गई थी इदर पोलस ने कारवाई करते हुए आरूपी की पिता समय दो लोगों को गिरफतार किया है जिने आज कोर्ट में पेश किया जाएगा तो अपडेट यही है कि मुख्य आरूपी मिहरशा अभी भी परार है जिसके पीछे पोलस की चार्टीमे लगी हुई है पोलस तलाश लगातार कर रही है आरूपी की पिता समय दो लोगों को गिरफतार किया गया है और आज इन दोनों लोगों को पोलस कोर्ट में पेश करेगी मिहरशा की गाड़ी से एक महिला की मौत हो गई थी जिसके बाद से जो मिहरशा है मुख्य आरूपी वो फरार चल रहा है और अब पोलस की चार्टी में उसके पीछे लगाई गई है धूनने की कोशिश की जा रही है इधर पोलस ने कारवाई करते हुए जो मिहरशा के पिता है उससे गरफतार कर लिया है ये तीन तस्वीरे आप देखें मुंबई हिट अन्डरन केस में एक महिला की मौत हो गई थी अपने पती के साथ महिला जा रही थी और पीछे से आ रही बियम जबलू ने दोनों लोगों को चक्कर मारी जिसमें महिला की मौत हो गई और बीच में आप देख रहे हैं दूसरी तस्वीर में ये वही आरोपी है महरशा मुख्य आरोपी जो अभी भी फरार है तीसरी तस्वीर में आप देख रहे हैं आरोपी के पिता को पोलस ने अरेस्ट कर दिया है जिसे आज पोर्ट में पेश किया चाएगा तो मुंबई हिट एंड रन का आरोपी महरशा अभी भी फराद चल रहा है चार पुलस की टीमें लगाई गई है जो की लगातार महरशा को तलाश रही है जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहु पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गौन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी डियूज आपको रखे आगे